Creatinine level बढ़ने के दो रीजंस हो सकते हैं। पहला तो ये कि आपकी किडनी खराब हो रही है और दूसरा कि आपका शरीर कुछ हेवी एक्सरसाइजेस को कर रहा है। इन दोनों ही कारणों से आपके खून में creatinine level इंक्रीज हो सकता है, जिससे आपको किडनी की परेशानियां समेत कुछ अन्य शारीरिक समस्याओं से भी जूझना पड़ सकता है। हालांकि कभी-कभी प्रोटीन का ज़्यादा सेवन भी आपके खून में creatinine level को इंक्रीज कर सकता है, लेकिन ज़्यादातर केसेस में डैमेज किडनी पेशेंट्स में ही high creatinine level जैसी परेशानी को देखा जा सकता है। अब ऐसा क्यों होता है, इसे जानने के लिए आपको इस वीडियो में एंड तक बने रहना होगा, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर किडनी के डैमेज होने पर हमारे खून में creatinine level क्यों बढ़ता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि जब हमारी किडनी हेल्दी होती है तब हमारा खून अच्छे से प्योरीफाई होता है, साथ ही खून में मौजूद वेस्ट प्रोडक्ट भी शरीर से बाहर निकलने लगता है। लेकिन जैसे ही हमारी किडनी में कोई खराबी आती है, वैसे ही किडनी इन सारे कार्यों को करने में असमर्थ होने लगती है, जिससे हमारे शरीर में वेस्ट प्रोडक्ट इकट्ठा होने लगता है। दरअसल creatinine खून में मौजूद एक वेस्ट प्रोडक्ट होता है जो भोजन को ऊर्जा में बदलने के दौरान पैदा होता है। आमतौर पर किडनी खुद ही इसे शरीर से बाहर निकाल देती है, लेकिन किडनी के डैमेज होते ही किडनी creatinine को फिल्टर करने में असमर्थ हो जाती है, जिससे खून में creatinine level इंक्रीज होने लगता है। आपको बता दें कि creatinine का बढ़ना हमारी किडनी के लिए खराब माना जाता है और नॉर्मल creatinine लेवल से ज़्यादा होना हमारी किडनी को नुकसान भी पहुंचा सकता है। अगर हम एक स्वस्थ इंसान में नॉर्मल creatinine वैल्यू की बात करें तो एक वयस्क पुरुष में नॉर्मल creatinine वैल्यू लगभग 0.74 से लेकर 1.35 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के बीच होनी चाहिए। वहीं यंग महिलाओं में creatinine की नॉर्मल वैल्यू लगभग 0.59 से लेकर 1.5 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के आसपास रहनी चाहिए। हालांकि creatinine लेवल कई बार एज और बॉडी के साइज पर भी डिपेंड करता है, लेकिन अगर सामान्य इंसान की बात की जाए तो ज़्यादातर केसेस में इन्हीं आंकड़ों को सही माना जाता है। तो अगर आपका creatinine level इन आंकड़ों के आसपास है तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन अगर आपका creatinine इन आंकड़ों से कुछ अलग है तो आपको काफ़ी ज़्यादा सतर्क होने की ज़रूरत है और समय रहते इसे कम करने की आवश्यकता है। अगर आप भी किडनी से रिलेटेड या फिर किसी भी अन्य समस्या से परेशान हैं तो हमारे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा ने अब तक 1.5 लाख से अधिक मरीजों को ठीक किया है और आज वह बिना किसी परेशानी के अपना जीवन जी रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।